हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal ki pregnancy point. तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कि मावस और पूर्णिमा से आप बेबी बॉय या बेबी गर्ल के लक्षण जान सकते हो। तो फ्रेंड, बिल्कुल ये सटीक लक्षण माना जाता है कि अगर आपने मतलब कि पूर्णमासी पे अगर कंसीव किया है तो आपको जो है लड़का हो सकता है या फिर लड़की हो सकती है। अगर आपने अमावस्या पे कंसीव किया है तो आपको जो है लड़की हो भी सकती है या फिर लड़का हो सकता है। मैं आज आपको ये डाउट बिल्कुल क्लियर करके बताऊंगी कि कौन से टाइम पे अगर आपने पूर्णिमा पे कंसीव किया है तो आपको क्या होगा, अगर आपने अमावस्या पे कंसीव किया है तो आपको होने वाला संतान जो है वो क्या होगा। ये बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं जो हमारे पुराने ज़माने से चले आ रहे हैं, जो हमारे दादी माँ नानी माँ बताया करती थी कि अगर जो महिला जो है इस टाइम पे कंसीव करती है तो उनको जो है हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है बेबी गर्ल होता है या फिर बेबी बॉय होता है। कौन से लक्षण है इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा सटीक अंदाज़ा लग जाएगा, क्योंकि बहुत सी मेरी सब्सक्राइबर जो हैं फर्स्ट चैनल पे जो मेरा बहुत ही अच्छा चल रहा है तो वहाँ पर जो है ना मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट आए थे कि मैम हमने जो है अमावस्या पे कंसीव किया था तो हमको ये हुआ था और हमने पूर्णिमा पे कंसीव किया था तो हमको जो है इस बच्चे की संतान हुई थी। तो ठीक है फ्रेंड, तो आपको जो है ना वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है ताकि आपको अपने मन की जो जिज्ञासा है कि आपके घर में बेबी बॉय है बेबी गर्ल है वो आज आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरा पता लगने वाला है। बट उससे पहले एक शर्त है कि आपको इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है ताकि आपके मन के डाउट भी क्लियर हो सके और आपके मन को शांति भी मिल सके। और फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करा करो ताकि आपको ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो रोज़ मेरे चैनल पर मिलती रहे। मैं यहाँ पर रोज़ प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो डालती रहती हूँ। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, वीडियो को अभी से एक लाइक कर देना क्योंकि फिर आप बाद में भूल जाती हो। तो फ्रेंड देखिए, बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि अगर आपने पूर्णिमा पे कंसीव किया है, आपने जो जैसे कि आपकी पीरियड डेट गई है, अगर वहाँ पे जो है उसके बाद पूर्णमासी पड़ी है, अगर पूर्णिमा पे आपने कंसीव किया है तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है जो हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स भी बताती है और इनकी बातें कभी भी बेकार नहीं होती है। बहुत सारी महिलाओं पे जो है ना नाइन्टी नाइन परसेंट तक सटीक बैठती है। जिन महिलाओं ने पूर्णमासी पे कंसीव किया होता है बेबी को तो उनको जो है हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है बेबी बॉय होता है। वहीं पे जो ओल्ड वाइफ्स का मानना होता है कि जिन महिलाओं ने जो है मावस पे कंसीव किया होता है तो उनको आने वाली जो संतान होती है वो बेबी गर्ल होती है। फ्रेंड्स, ये लक्षण मेरे अंदर भी कहीं ना कहीं सटीक बैठा था, इसलिए ये मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपको भी ऐसे जैसे मैंने आपको बताया, अगर किसी महिला को नहीं पता लगता है तो मैं आपको बताती हूँ कि जिस टाइम पे आपकी डेट गई है उसके कैलेंडर में आपको देखना है कि पूर्णमासी कब लग रही है, उससे आप बहुत ही सटीक अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपकी होने वाली संतान जो है वो बेबी गर्ल है या बेबी बॉय है। जैसे कि आपके पीरियड के टाइम पे भी पूर्णिमा आई है और जो आपको डॉक्टर ने ईडीडी डेट दी है, अगर वहाँ पे भी जो है ना पूर्णमासी पड़ रही है तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। वहीं पे अगर आपकी पीरियड डेट जो है अमावस्या के टाइम पे आई है और ईडीडी डेट जो डॉक्टर ने दी है वो भी अमावस्या के टाइम पे पड़ रही है, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आप एक बहुत प्यारी एंजल को जन्म देने वाली हो। फ्रेंड्स, ये ऐसे लक्षण है ना, ये कभी भी जो है बेकार नहीं हुए हैं और ये हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स भी बताया करती है और ये लक्षण जो है हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है मेरे ऊपर भी लागू हुए हैं। अब फ्रेंड, आपके मन में एक क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा कि हम कैसे चेक करेंगे कि हमने जो है कब कंसीव किया है। तो आपको अगर ये चीज़ जानना है तो इस जो मेरा फर्स्ट जो चैनल है ना kajal की pregnancy, उसके ऊपर मैंने पूरा खुल करके बताया हुआ है कि आपको कैसे जानना है। अगर आपको अमावस्या या फिर पूर्णिमा से नहीं पता लग रहा है तो आप जो है कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष को भी देख सकते हो। माना जाता है कि अगर आपने शुक्ल पक्ष में जो है प्रेगनेंसी कंसीव की होगी तो आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है बेबी बॉय होगा। फ्रेंड्स, ये इस लक्षण मेरे अंदर बहुत ही सटीक माना गया था। वहीं पे अगर आपने कृष्ण पक्ष में बेबी कंसीव किया होगा तो आपकी होने वाली जो संतान है वो बेबी गर्ल हो सकती है। फ्रेंड्स, ये जो है ना बहुत ही सटीक लक्षण है, बहुत ही सालों से चलते हुए आ रहे हैं और ये लक्षण बहुत सारी महिलाओं में देखे गए हैं जिनको बेबी बॉय हुआ है। अगर आपके मन में भी ऐसी जिज्ञासा बहुत बनी होती है कि हमारे गर्भ में क्या पल रहा है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। यहाँ पर मैं रोज़ ऐसी वीडियो डालती रहती हूँ। इसके बाद है फ्रेंड कि अगर आपकी नाभि लाइन, अगर आपकी नाभि लाइन जो है बिल्कुल सीधी बनी है प्रेगनेंसी के दौरान तो माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो बेबी बॉय है। वहीं पे अगर आपकी ब्रेड्स से जो है ना बिल्कुल नाभि लाइन जो बेली बटन तक बिल्कुल सीधी आ रही है और बेली बटन से नीचे तक जो आपके प्राइवेट पार्ट तक जा रही है वो अगर टेढ़ी हो जाती है लाइन, तो वहीं पे ये ओल्ड वाइफ्स माना करती है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़की है। वहीं पे अगर आपकी बिल्कुल जो नाभि लाइन से बिल्कुल सीधी लाइन जो बनी है अगर वो बिल्कुल डार्क है, डार्क बनी है तो ये लक्षण जो है बेबी बॉय को इंडिकेट करते हैं, जो हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स होती है। और इनके बताए हुए लक्षण जो है मेरे अंदर बिल्कुल सटीक हुए हैं। तो आप कई हद तक जो है अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़का है या फिर एक लड़की है। क्योंकि फ्रेंड्स, जब हमारी पहली बार प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो हमारे मन में तरह तरह के जो है ना सवाल चलने लग जाते हैं कि हमारे गर्भ में जो है वो बच्चा लड़का है या फिर लड़की है, हम नौ महीने बाद जो है किस बच्चे की माँ बनने वाले हैं। अगर आपकी पहली प्रेगनेंसी है तो आपके अंदर ये बहुत सारी जिज्ञासा ऐसी होगी कि क्या पड़ रहा है पेट के अंदर हमारे। और अगर आपकी सेकंड प्रेगनेंसी होगी, अगर आपके पास बेबी गर्ल है तो आप बॉय के बारे में ज़रूर सोचते होंगे कि मुझे सेकंड बार जो है बेबी बॉय हो जाए। और अगर आपके पास बेबी बॉय है पहला और अगर आपने सेकंड टाइम जो है प्रेगनेंसी कंसीव की है तो आप भगवान से यही बोलते होंगे कि मुझको एक छोटी सी बहन मेरे भाई के लिए मिल जाए, आ, मेरी होने वाली जो संतान है वो एक लड़की हो जाए, ताकि आप लोगों की फैमिली कंप्लीट हो जाए। उससे ज़्यादा हम लोग कुछ भी नहीं चाहते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि आपको पता ही है मैं इस चैनल से कोई भी लिंग का भेदभाव नहीं करती हूँ, तो आपको भी नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड। क्योंकि ये लक्षण ऐसे होते हैं किसी महिला पे तो सटीक बैठते हैं और किसी के ऊपर नहीं बैठते हैं, तो आपको जो है बिल्कुल भी हंड्रेड एंड वन परसेंट ना श्योर होके नहीं बैठना है। बट मेरे जो लक्षण है ना, मैं आपको सही बताऊँ, कल भी जो मेरे पास एक मैसेज आया है कि मैम मुझको जो है बेबी बॉय हुआ है। मेरे जो सिम्टम्स हैं ना वो बहुत सारी महिलाओं के अंदर सही सटीक बैठे हैं और जिनको जो है बेबी बॉय भी हुआ है और उन्होंने मुझे मैसेज करके भी बताया है। मैं लाइव प्रूफ आपको दिखाती हूँ, कम्युनिटी में पोस्ट करके मैं पोस्ट ज़रूर करूँगी जिनको बेबी बॉय हुआ है। उन्होंने अपने सिम्टम्स भी मेरे साथ जो है शेयर किए हैं, बट मैंने जो है उनसे और भी सिम्टम्स मांगे हैं ताकि सारे सिम्टम्स जो है उनके मैं आपको बता सकूँ और आपकी मन की जिज्ञासा को कम कर सकूँ। तो I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना। यहाँ पर मैं रोज़ ऐसी वीडियो आपके लिए लाती रहती हूँ, ठीक है फ्रेंड। और कोई भी अगर मन में आपके डाउट हो, कोई भी इस वीडियो से रिलेटिव कोई भी क्वेश्चंस आपके मन में आ रहा हो ना, तो आप मुझे मेरे फर्स्ट चैनल पे जा कर के कमेंट ज़रूर कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप इस चैनल पे भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और आपके मन में जो भी मैंने सिम्टम्स बताए हैं वो आपको अपने प्रेगनेंसी के दौरान जो है देखने हैं और मैच करने हैं। वहीं पे अगर आपके सिम्टम्स जो मैंने बताए हैं उसमें से अगर दो या तीन भी मिलते हैं तो आप जो है अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक बेबी बॉय है, ठीक है फ्रेंड। तो इसीलिए अब मेरे चैनल को अगर आपने पहली बार देखा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना। Take care, bye bye, love you all.